आज मैं आपके साथ MDCAD 2024 का डेष तागरेट 46 शेयर करूंगा सबसे पहले बिस्मिल्ला इवाहिम MDCAT 2024 के Dairy Target 46 में जो सबसे पहला subject हम discuss करेंगे वो हमारे पास है biology का biology में जो chapter हमने PMDC के syllabus के according जो start किया हुए enzymes उसका आज हम topic discuss करेंगे classification of enzymes classification of enzymes का ये topic हमारे PMDC के syllabus में clear ये mention नहीं है लेकिन ये topic है हमारे पास ये हमारे enzymes के chapter से related है तो sometime जो हमारे admitting universities हैं वो अपने MDCAT के question paper में यहां से question लाजमी दे देता होता है ये बहुत से boards में ये topic नहीं लिखा हुआ है जैसे का अगर हम PTPK के ही मिसाल ले ले तो उसमें जो biology की book है उसमें ये topic नहीं लिखा हुआ तो other boards में भी यही होगा लेकिन अगर आप फैडर को लेकर तो फैडर में ये topic enzymes के chapter में लिखा हुआ है तो आपने ये topic फैडर से लाजमी कर रहे ना इसको या आप अपनी book पे लिख सकते हैं या इसकी आप print out ले सकते हैं इस topic की आप pictures का print out लेकर उसको अपनी उसी chapter enzymes के chapter में इसको आप paste कर ले इसको अच्छे तरह से आपने cover करना है क्योंकि यहां से अगर question आ जाए तो आप इसको अच्छे तरह से tackle कर पाएं तो classify questions of enzymes जो हमारे पास IUB यानि के International Union of Biochemistry ने in 1961 में enzymes को classify किया था अपॉन reaction types पर इसको enzymes को six types में classify किया था IUB यहनके International Union of Biochemistry में वो six types हमारे पास हैं oxido-reductase, transferase, hydrolase, lyase, isomerases and lyases तो यह six types आप अच्छे तेकर से federal की book से cover करेंगे अगर आपकी board की book में यह लिखा हुआ है तो well and good आप इसको आप अपनी board की book से लिखा हुआ है then आप fader की तरफ move करेंगे जो हमारे पास IUBB यहनके International Union of Biochemistry में जो की पहली type जो हमारे पास enzyme की है वो हमारे पास है oxido-reductase इस type में आप oxidation and reduction दोनों के बारे में परेंगे यह जो हमारे पास types हैं यह six types में इनकी जो examples हैं वह most important है क्योंकि examples mostly MDCAT की paper में आती है जैसके वह पूछ सकते cytokrom oxidase यह हमारे पास जो example है यह कौन सी enzymes की type की example है pepsin, renin and trypsin then उसके बार liasis यह भी एक important हमारे पास enzyme की type है जिसकी example है histodine decarbozylase यह हमारे पास इसके बार last हमारे पास enzyme last नहीं sorry last नहीं second last है हमारे पास isomerasis जिसकी example है phosphohexosis isomerasis then last enzyme की type है हमारे पास ligasis जिसको synthetases भी enzyme की type कहते हैं इसकी example है हमारे पास polymerases तो यह थी हमारे पास reaction based पर हमारे पास enzymes की six type then on the basis of upon substrate substrate की basis पर हमारे पास enzymes की type जो हैं वो हमारे पास char हैं जिसमें पहली type है हमारे पास proteases then lipases then carbozyl carbohydrates and then nucleases इसमें भी हमारे पास इसकी most important है जो इसकी examples हैं तो आपने परनी है जितनी भी information इस topic में लिखी गई है वह आपने परनी है then most important यहां पर एक box दिया गया हमारे पास science type bits इसमें आप लिखा हुआ है है कि how are enzymes named तो इसमें enzymes के name का suffix पताए गया तो इसमें most important जो एक point आपनी अच्छे ते किसे आपने परना है उसको अच्छे ते किसे highlight करना है कि enzyme का suffix है उसको तो एस कहते हैं जैसे के enterokinesis यह हमारे पास enzyme की type का जो आप अच्छे देखे से इसको जहन शीन कर सकते हैं जैसके transferises एंड पर एस आता है तो enzyme का जो हमारे पास suffix है वह एस है तो यह भी sometime paper में question आ सकता है तो यह आपने topic cover करना है फैडर की book से दन उसके बात पोस्क यह आपकी book है जो आपकी provincial book है फैडर की book पर जो last पर हमारे पास most important जो exercise दी गई होती है उसको आपने अच्छे देकर परना है तमाम mcqs को आपने solve करना है जितनी भी information and पर हमारे पास लिखी गई होती है जिसके multiple choices fill in the blanks और summary वगरा उनको आपने अच्छे देकर से परना है highlight करना है क्योंकि sometime most important जो हमारे पास information होती है वो summary और mcqs fill in the blanks में ही लिखाता है क्योंकि यह जो हमारे पास summary वगरा होती है results summary fill in the blanks and fill in the blanks जो हमारे पास होती है multiple choices यह हमारे पर पूरे chapter की पूरा एक निचोगर होती है तो आपने इसको cover करना है इससे आपके concepts भी build होंगे और अगर यहां से question आ जाए तो वह तो well and good आपका बहुत ही अच्छा यनके हो जाएगा आपका जो एक marks आपको मिल जाएगा तो यह था आपका biology का target 46 then chemistry का target 46 की बात कर लें then chemistry का target 46 की बात कर लें तो कल मैंने आपको acid catalyzed addition reaction start कर वाये थे इसमें mostly reactions यह हैं इस chapter में तो यह नहीं में से questions आते हैं तो आज के जो आपने reaction cover करना है वह आपके पास reaction है reactions of ammonia derivatives तो यह आपने cover करना most important है इसमें ammonia का roll aldehyde and ketones का यह most important reaction है इसका general reaction आपने करना है इसकी जितनी भी information हमारे पास लिखी गई है वह आपने करनी है then उसके बाद next हमारे पास most important reaction आता है reaction with hydroxyl amine यह आपने करना है then reaction with phenyl hydrazine then next reaction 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 with hydrazine then next reaction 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 with 2,4-dynitro phenyl hydrazine तो यह आपके पास most important reaction है इसमें mechanism of reactions of ammonia derivatives यह हमारे पास सारे हमारे पास जो reaction reaction of ammonia derivatives यह आपने यहां से start करना है reactions of ammonia derivatives के adding से start करके last mechanism of reactions of ammonia derivatives इसमें अगर कुछ reactions अगर आपकी book में नहीं लिखे हुए तो आप consult कर सकते हैं PTB को या federal को क्योंकि हमारे पास हमें अपना कोई भी marks deduct नहीं कर सकते हैं कोई भी chance हम अपना waste नहीं कर सकते हैं then most important बात यहां पर हमारे पास कुछ formulas given हैं तो इनको भी आपने अच्छ दिकर से करना हैं यह हमारे पास इन्शालला अगर आपका आगया तो आपका कोई marks deduct नहीं होना चाहिए इसमें जो आपने खास्त पर ध्रान रखना है आपने जितनी भी हमारे पास जैसे के प्राइट नहीं है तो आपका यही टॉपिक है रेक्शन रिएक्शन विद अमूनिया डिरिवेटिवेटिव यह था आपका कमिस्टी का टागट 46 दैन हम फिजिक्स के टागट 46 की बात कर लें दॉपिजिक्स के टागट 46 की बात कर लें तो इसमें जो आज आपने न्यू चेप्टर हमाज स्टार्ट करने रगे हैं अकॉर्डिंग टुपी यह चेप्टर ट्वन्टी है तो लेकिन आपके अफिक फिशन चेप्टर की नम्बर कर सकती है को डिफेंट नम्बरिंग औ हो इसमें हमारे बच्चा इक ही दिया गया Atomic Spectrum या लाइन स्प्रेक्ट्रम यह हमारे पास इक most important chapter है इसमें से 2 mcq आने होते हैं तो 2 mcq भी बहुत important है हमें एक अगर बच्चा उसके 190 marks है और एक बच्चा यह chapter नहीं करता तो बच्छे देगर से कवर करने मैं आपको इसका एक अच्छा आपको मैं तरीक आप आँगा इस चैप्टर को करने का यह चैप्टर आपने सबसे पहले जो इंफरमेशन हमारी बुक में लिखी कि यह मैं अपनी बार हाँ आप वीडियो में कहता हूं कि आपने नुमेरिकर्स को करेंगे में मिझे मेरा फिसक्स का पॉशन कैसे कवर होगा तो बात मिमझे रियालाइज हो लुए कि हमारे पस थेरी-based question होते है उसकी जो विटिज होता है जैसे करा अगर हम बात करें फिजिक्स के इसमें 54 questions आने हैं जिसमें से अगर हम बात करें तो जो हमारे पास 40 to 45 questions जो होंगे वो theory based होंगे आप mostly federal का paper देख सकते हैं UHS का देख सकते हैं UHS ने mostly जो होते है numericals की ratio वो 19 या 14 तक जाती है लेकिन 30 to 35 questions फिर भी theory based ही रहते हैं तो मैं आपको यह strongly suggest करूंगा क्या अपने numerical से ज्यादा अपनी theory पर focus करने हैं अपने दोस्तों के साथ आप discuss कर सकते हैं theory की कोई line जैसे के red bar constant के बारे में आपको इसकी definition उसकी important value जो है वो आप कर सकते हैं जैसे के nums में पूछी गई थी तो इसी तरह से questions आते हैं तो numerical को follow हर्गेज ना करें उसको भी करना लाजमी है यह नहीं मैं कहारा को उसको ना करें उसको करेंगे तो आपने सबसे बहुत है इसको करने का आपका सबसे अच्छे सब्सक्राइब कर सकते हैं इंटरनेट पर वो अवेलिबल होगी या आप मेरा को जो मैंने कम्यूनिटी टैप पर मैंने एक इंपोर्टन लिंक आपके सब्सक्राइब करें अपने वाट्सब चैनल का आप उस वाट्सब चैनल को जोईन करें उसमें सारे में सब्सक्राइब करेंगे उसमें इंपोर्टन इंपोर्टन इंफर्मेशन रिखी हुई है जो मौस्टी पेपर में वही इंफर्मेशन आती है तो चलिए आज यह चैप्टर न्यू चैप्टर हम स्टार्ट करने लोगे हैं अटॉमिक स्पैक्ट्रा बिस्मिल्लार रह्मान र हीम क्योंकि एक इंपोर्टन हमारे पास तो अटॉमिक स्पैक्टा चैप्टर में जो आज आप टॉपिक कवर करेंगे वापके पास टॉपिक है Atomic Spectra का Introduction, Atomic Spectra के Introduction में आप Spectros Copy क्या होती है, उसकी Types आप परेंगे, Spectra के Types, जो Band Spectra एंडिस्क विट और Line Spectra, हमारे चैप्टर में Line Spectra और Atomic Spectra को ही डिसक्स करना है, तो Atomic Spectra का आप जितनी भी Introduction Information की उसको आप Highlight करेंगे, देन उसके बाद इसमें जो हमारे पास Redbird के Mathematical Form लिखी रही है, वो आप Cover करेंगे, उसको Cover करने के बाद Redbird Constant की Value, 1.0974 इंटो 10 की पावर 7 मीटर पर सेकंड, तो और यह हमारे पास ही, इंपोर्टन्ट हमारे पास Redbird Constant की Value है, आप इसको Cover करेंगे, यह था आपका Physics का Target 46, मैंने अपना WhatsApp का चैनल बनाया है, ऑफिशल हमारा यह जो Medical Atees का WhatsApp चैनल मेंने बनाया है, उसका मैंने Community Tab पर भी है, उसका Link दे दिया है, और इस वीडियो के Description में भी मैं लिंक दे दूँगा, आप उस लिंक को क्लिक करकर में WhatsApp चैनल में, आप अपने आपको Enroll कर आए, Enrollment Free of Cost है, आप उसको, अपने आपको Enroll कर वाए, और उसमें मैं आपके Most Important MCQs आपके साथ Share करूँगा, Most Important Books, Most Important MDCat के Information, I Hope मैं आपको अपनी बात समझाने में काम्याब रहाँगा, अगर आपको में वीडियो पसंद आए, तो में वीडियो को Like कीजिएगा, मेरे चैनल को Subscribe कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ MDCat 2024 के डेविट आगर शेयर करना ना भूलेगा, खुश रहें, खुश रहने दें, अल्ला हाफिस,